अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ में veg noodle frankie ki recipe share कर रही हूँ। ये एक इंडो Chinese recipe है जो कि मुंबई के रोड साइड पे बहुत ही फेमस है ये रेसिपी। मेरे बताए तरीके से आप इस रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिए। ये बिल्कुल वैसी ही टेस्ट देगी जैसे आप बाहर जा कर के खाते हैं, बिल्कुल वैसे ही इसका टेस्ट आएगा। तो चलिए आइए, veg noodle frankie बनाने के लिए हमें जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है। एक cup maida है, हाफ़ कप gehun Ka Aata है, टोटल डेढ़ कप है मेरे पास में। आप चाहे तो दोनों बराबर बराबर इसमें ले लें। यहाँ पे दो बॉईल करे हुए आलू है जिसे मैंने इस तरह से तोड़ ली हूँ। एक छोटी साइज़ की प्याज को मैंने इस तरह से बारीक लंबी कट करी हूँ। एक कप पत, एक कप Patta gobhi है, इसे भी मैंने बारीक लंबी कट कर ली हूँ। यहाँ पर तीन tbsp schezwan chutney है, तीन tbsp ही red chilli sauce है। सूखे मसालों में यहाँ पे one teaspoon red chilli powder है, हाफ teaspoon chaat masala powder है। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले लें। इसमें दो tbsp भर करके यहाँ पे मेरे पास mayonnaise है, आप चाहे तो अपनी ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा बढ़ा ले इसको। और यहाँ पर बॉईल करे हुए noodle है, ये दो से ढाई कप मेरे पास बॉईल करे हुए noodle है जिसे मैंने पानी में थोड़ा सा नमक और एक tbsp oil डाल करके बॉईल कर ली थी और फिर इसे छान के इस पर ठंडा पानी डाल के इसे रख ली थी। चलिए इसे बनाने लेते हैं। यहाँ पे पहले हम आटा गूंद लेंगे, इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे और एक tbsp oil डाल करके इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके इसका एक आटा गूंद लेंगे। जैसे हम रोटी बनाने के लिए आटा गूंदते बिल्कुल वैसे ही हमें इसका आटा गूंद करके तैयार कर लेना है। और इसे आटा गूंदने के बाद हम इसे ढक्कन ढक करके दस मिनट के लिए रख देंगे। दस मिनट हो गए, मैं इसे चेक कर लेती हूँ। ये देखिए हमारा आटा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसके पेड़े बना लेते हैं। यहाँ पर मैंने यहाँ पे पेड़े बना के रेडी कर ली हूँ। एक पेड़ा लेकर के हम सूखा आटा लगा करके उसे बेल लेंगे रोटी की तरह। इसे हमें बहुत ज़्यादा मोटी या पतली नहीं करनी है, बस जैसे हम रोटी बनाते उतनी हमें इसे बेल के रेडी कर लेना है इस तरह से। यहाँ पे मैंने तवे को गरम कर ली हूँ। हम अपनी रोटी इस पे डाल करके इसे सेक लेते हैं। अभी ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है, सेकना है, बस हल्का हल्का इस तरह से इस पे आए कलर उतना ही हमें इसे हल्की हल्की सेकना है। इसे हल्का अलट पलट करके हम सेक लेते हैं अभी कच्ची पक्की, बाकी पूरी तरह से हम इसे बाद में सेकेंगे। ये देखिए यहाँ पे रोटी को मैंने सारी सेक ली हूँ, इसे हम एक साइड में रख लेते हैं। अभी नूडल्स ले लेंगे। इसमें मैं जितने schezwan chutney निकाली थी उसके आधी इसमें डाल दूँगी और आधी red chilli sauce को भी हम इसमें डाल देंगे। बाकी हम बाद में, बाकी का यूज़ हम बाद में करेंगे सॉस बनाने के लिए। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं नूडल्स के साथ में। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले नूडल्स में और इसे हम एक साइड में रख लेंगे। अभी आलू ले लेते हैं, इसमें जो हमने सूखे मसाले निकाल के रखे थे वो डाल देंगे और इसे भी हम आलू में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करके हम एक साइड में रख लेते हैं इसे भी। ये देखिए, और यहाँ पे मैंने mayonnaise ली हूँ, उसमें बचे हुए schezwan chutney और red chilli sauce को डाल देंगे mayonnaise के अंदर और इसका एक इसे मिक्स करके इसे एक अच्छा सा इसका सॉस रेडी कर लेंगे। ये देखिए, इसे भी हम एक साइड में रख लेते हैं। यहाँ पे मैंने पैन गरम कर ली हूँ गैस पे और इसमें एक tbsp butter डाल दी हूँ। butter मेल्ट हो जाए तो आप इसमें नूडल्स डाल दें। नूडल्स को डाल करके इसे अच्छी तरह से फास्ट गैस पे हिलाते हुए फ्राई कर ले ताकि देखिए आप देख सकते हैं जैसे इसमें भाप आ रही है, ये अच्छे से गर्म हो जाए, फ्राई हो जाए। फिर हम इसे भी इस पैन में से निकाल लेंगे। और उसी पैन में मैंने एक tbsp oil डाल दी हूँ। oil गर्म हो जाए तो उसमें हम rai डाल देंगे थोड़ी सी, हाफ teaspoon के करीब। और उसमें दो सेकंड के बाद rai फ्राई हो जाए तो आलू डाल दे। आलू को हम इसमें अच्छी तरह से अभी पका लेंगे। ये भी इसमें गर्म हो जाए, इसमें भी अच्छी भाप आने लगे, हमारा आलू अच्छे से पक जाए इसकी सब्ज़ी, तो हम इसे भी निकाल लेते हैं। यहाँ पे मैंने तवा गरम कर ली थी, उस पर हम अब अपनी रोटी को oil लगा करके सेक लेंगे। इस पर एक अच्छा सा कलर आ जाए और ये हल्की हल्की थोड़ी सी क्रिस्पी जैसी हो जाए, उतना हम रोटी जैसे पकाते हैं उस तरह से हम रोटी को सेक लेंगे अभी पूरी तरह। दोनों तरफ oil लगा के अलट पलट करके इसे अच्छी तरह से सेक ले अभी। ये देखिए, इस तरह से इसमें रोटी हमारी पक जाए, फिर हम इसे निकाल लेंगे। यहाँ पे मैं इस हम एक रोटी ले लेते हैं और उस पर अपने जो सॉस रेडी करके रखे थे mayonnaise का वो लगा लेंगे और इसे अच्छे से फैला लेंगे अभी इस तरह से। अब इसी पे हम जो आलू का हमने सब्ज़ी तैयार करके रखे थे उसे डाल लेते और इसे भी अच्छे से सेट कर लेंगे इस पे अभी इस तरह से फैलाते हुए। ये देखिए, इस तरह से हमें आलू को इस पे सेट कर लेना है। अब हम इसके ऊपर थोड़ी सी Patta gobhi और प्याज को जो हमने कट करके रखे थे वो डाल देंगे और इसे भी फैला लेंगे अच्छे से। और इसी के ऊपर नूडल्स डाल देते हैं। नूडल्स आप अपने हिसाब से डालें जितना आप पसंद करते हैं, ज़्यादा कम। नूडल्स डालने के बाद मैं इसमें थोड़ी सी चीज़ डाल रही हूँ, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें वरना स्किप कर दें।
इसी के ऊपर मैं थोड़ा से इस पर chaat masala डाल रही हूँ। आप चाहे तो तेज़ खाते तो इसी के साथ में चिली फ्लेक्स भी इसके ऊपर डाल सकते हैं। अब इसे हमें अच्छी तरह से प्रेस करते हुए रोल कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए, इसी तरह से हम और एक बना करके मैं यहाँ पे रेडी कर लूँगी। ये देखिए, हमारी veg noodle frankie बन करके तैयार है। मेरे बताए तरीके से आप इसे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिए। ये बिल्कुल वैसी ही बन के तैयार होगी जैसे हम बाहर जा कर के खाते हैं। बहुत ही मज़े की, बहुत ही टेस्टी ये बन करके तैयार हुई है। आप इसे सुबह के नाश्ते में बनाएं, शाम के नाश्ते में बनाएं, बच्चों को टिफ़िन में बना करके दें। ये बच्चे हो या बड़े सभी को बहुत पसंद आती है। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर करिए। चैनल पे नए हैं तो वन टाइम सब्सक्राइब करिए। साथ ही में जो बेल आइकॉन है उसे ऑल पे प्रेस करिए, जिससे कि मेरे आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। चलिए, अल्लाह हाफिज़।